अगला ध्यान से देखो, अगला कह रहा है samantar chaturbhuj. अब भैया ये samantar chaturbhuj आखिर कौन सी बला है, ध्यान से समझिए, क्लास एंड तक देखना। कह रहा है कि ऐसा चतुर्भुज जिसके सम्मुख कोणों का युग्म समांतर होना चाहिए, मतलब samantar chaturbhuj के लिए सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म समांतर होना चाहिए, इसमें सिर्फ एक से काम नहीं चलेगा जैसे समलंब में होता था। ठीक है, चलो समझते हैं parallelogram क्या होता है। parallelogram का मतलब ये होता है कि जैसे ये भी एक प्रकार का samantar chaturbhuj है, ये भी samantar chaturbhuj है, ये भी है। अंतर समझो और मतलब समझो। ये समांतर है भुजा इसके, देखो आ, अगर मान लो मैंने इनका नाम लिख दिया ए बी और ये सी डी, तो बच्चा आप यहाँ पे ये देखो कि ए बी, ए बी का जो सम्मुख भुजा है ये सी डी है, है ना। यानी ए बी अगर हम आगे बढ़ाएं तो ऐसे जाएगी, और अगर सी डी आगे बढ़ाएं ये भी ऐसे जाएगी, कभी एक दूसरे को काटेगी नहीं। लेकिन अगर ए सी और इसकी सम्मुख भुजा बी डी को देखें तो ये भी क्या है, समांतर है। इनको आगे बढ़ा के देख लो, ये कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट या फिर बाइसेक्ट नहीं करेंगी, कोई मतलब ही नहीं है। ये अलग लाइन जाएगी, वो अलग, जैसे रेल की पटरी कभी एक दूसरे पे नहीं चढ़ती, कैसे मुड़ जाए, ऐसे सीधा जाती है ना, है ना। बाकी जहाँ क्रॉसिंग वगैरह होती, डबल ट्रैक होते, वो अलग बात है कि यहाँ चौराहा होता है, क्रॉसिंग वो अलग है, समझ गए। तो उसी तरह से ये भी है, ये है तो वैसे वर्ग आप जानते हो स्क्वायर है, इसमें भी अगर ऐसे आगे बढ़ाओगे तो ये कभी भी एक दूसरे को डिसा मतलब इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। इंटरसेक्ट मतलब प्रतिच्छेदित करना। जैसे आ, अरे ये होता ना यार, ये होता नहीं, ये इसमें होता ना, आगे बढ़ाते हैं तो एक दूसरे को जाके काट देता है, ये चढ़ गया एक दूसरे के ऊपर, समझ गए ना। तो ये होता है samantar chaturbhuj. अब इनकी तुम प्रॉपर्टी लिखोगे, वो प्रॉपर्टी क्या है कि प्रत्येक आयत एक samantar chaturbhuj होता है, प्रत्येक वर्ग एक samantar chaturbhuj होता है। इसके अलावा और भी बहुत से मुसीबतें हैं जो कि samantar chaturbhuj होती हैं। अभी वीडियो को पूरा देखना, बीच में कट रहा था, ये लो सॉरी इसके लिए। अब क्लियर है ना? चलो जल्दी करो भाई, लिख लो, बहुत जल्दी लिखो सभी बच्चे। और रेगुलर क्लास होती शाम को सात बजे से, चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हो तो। देखिए इनकी एक विशेष प्रॉपर्टी होती है बच्चा, वो क्या है आ, कि प्रत्येक प्रकार का जो आयत होता है, वर्ग होता है या फिर समचतुर्भुज होता है, ये सभी एक प्रकार के samantar chaturbhuj हैं। तो याद रखना, कहीं भूलना नहीं अगर कहीं काम लगता है तो, ठीक है, क्योंकि इनकी प्रॉपर्टी जो है वो samantar chaturbhuj की प्रॉपर्टी से मैच खाती है। तो हम कह सकते हैं कि वर्ग भी एक प्रकार का samantar chaturbhuj है, आयत भी एक प्रकार का samantar chaturbhuj है, और जो एक होता है समचतुर्भुज, समचतुर्भुज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं यार, रेम्बस बोलते हैं शायद ना, हाँ इसको क्या बोलते हैं, रेम्बस बोलते हैं। तो ये भी क्या होता है, एक प्रकार का samantar chaturbhuj ही होता है, क्योंकि इनकी भी सम्मुख भुजाएं आपस में समांतर ही होती हैं। चाहे जैसे भी बना लो आप समचतुर्भुज, उनकी भुजाएं क्या होंगी, आपस में समांतर ही होंगी, कोई ना कोई। आ, और इसमें मुझे कुछ कंफ्यूजन होता है कभी कभी, लेकिन आपको मैंने बना के दिखाया था ना अभी कई प्रकार का फिगर।
इसमें देखो कोई प्रकार का डाउट नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन तो मैं गलत बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर सभी साइड इक्वल होंगी तो वो आपस में समांतर होंगी एक दूसरे के, मतलब अपोजिट साइड, ये पक्का है। हाँ, अगर सम चतुर्भुज नहीं होता तो ये ऐसे भी बन सकता था, ये ऐसे बन जाता, मान लो ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, तब तो वो ना बनता। लेकिन ये सम चतुर्भुज भी तो नहीं होगा ना, फिर ये बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया। सम चतुर्भुज होगा तो या तो ऐसे बनेगा, सीधा सीधा वर्ग की तरह बनेगा, और नहीं तो ऐसे भी बन सकता है, ऐसे भी, ये मतलब बराबर होनी चाहिए साइडें, ठीक है, सभी साइड आपस में बराबर होनी चाहिए। तो इसको लिख लो, ये हो गया आपका samantar chaturbhuj ना। अब अगला पढ़ेंगे, चलो जल्दी करो भाई, जितने भी नए साथी हैं वो सभी पूरा क्लास जरूर देखें, पुराने वाले भी देखें। हाँ।